नमस्ते दोस्तों, मैं Dr Ketan Ranpariya, मैं एक HIV AIDS specialist हूँ। आज हम एक ऐसे सवाल का जवाब देंगे जो मेरे मरीज अक्सर पूछते हैं, HIV medicine dolutegravir, lamivudine और tenofovir disoproxil fumarate tablet 50 mg, 300 mg, 300 mg के लिए। एमक्योर कंपनी की Viropil Tablet, Mylan कंपनी की Acriptega tablet, NATCO कंपनी की Xapavir LT tablet, Cipla company की Cipance tablet, Laurus Labs company की त्रिलावीर डी और Aurobindo कंपनी की Diltra Tablet का यूज एक ही है या अलग अलग? आइए इस बारे में विस्तार से जानते हैं। इस वीडियो में मैं इन सवालों के जवाब दूंगा। डॉक्टर hiv medicine का ब्रांड क्यों बदलते हैं? क्या एक hiv medicine ब्रांड की दवा दूसरे hiv medicine ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है? क्या hiv treatment में मेडिसिन का ब्रांड बदलना सुरक्षित है? अगर एआरटी दवा का ब्रांड बदल दिया जाए तो क्या करना चाहिए? अगर मुझे पहले वाली दवाई ही पसंद है तो क्या करूं? क्या HIV के इलाज की एआरटी दवाई में सभी ब्रांड की दवाएं एक जैसा असर करती हैं? क्या HIV की एआरटी दवा बदलने से साइड इफेक्ट्स या असर में कोई फर्क पड़ सकता है? क्या मुझे HIV की एआरटी दवा लेने के तरीके में कोई बदलाव करने की ज़रूरत है? अगर मुझे नई दवा के बारे में और सवाल है तो क्या करूं? और क्या एक ब्रांड की दवा दूसरे ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आप में से कई लोग hiv treatment में एक ही गोली में तीन दवाओं के मिश्रण का इस्तेमाल कर रहे हैं, dolutegravir, lamivudine और tenofovir disoproxil fumarate tablet, जिसे अक्सर TLD tablet कहा जाता है। चलिए एमक्योर की Viropil Tablet के उदाहरण का उपयोग करके कंपनी, ब्रांड और दवा के बीच के अंतर को समझते हैं। यहाँ एमक्योर एक दवा की कंपनी है और Viropil एक टैबलेट का ब्रांड है, जिसमें tenofovir 300 mg, lamivudine 300 mg और dolutegravir 50 mg प्रमुख दवाइयां हैं जो HIV treatment को प्रभावी बनाती हैं। आइए कुछ और दवाई पर एक नज़र डालें। एमक्योर कंपनी की Viropil Tablet, NATCO कंपनी की Xapavir LT tablet, Mylan company की Acriptega tablet, CIPLA company की Cipance tablet, Laurus Labs company की त्रिलाविर डी और Aurobindo कंपनी की Diltra Tablet. ये सभी hiv medicine एक ही मिश्रण से बनी हैं, जिन्हें आमतौर पर TLD कहा जाता है। TLD का मतलब है tenofovir 300 mg, lamivudine 300 mg और dolutegravir 50 mg।
यहाँ पर आप देख सकते हो ये सभी अलग कंपनी की अलग अलग ब्रांड है, लेकिन सभी में एक ही किस्म की तीन दवाई का मिश्रण है, इसलिए सभी दवाएं एक जैसे ही काम करेगी और इन दवाओं का असर भी एक जैसा ही होता है। याद रखिए, गवर्नमेंट की एआरटी सेंटर से मिलने वाली दवाई की बोतल पर सिर्फ कंपनी का नाम और दवाई का नाम होता है, ब्रांड का नाम नहीं होता। तो क्या आप brands Viropil tablet, Acriptega tablet, Xapavir LT tablet, Cipance tablet, Trilavir D और Diltra tablet को hiv treatment में अदल बदल कर सकते हैं? जवाब है हाँ, क्योंकि इन सभी ब्रांड में एक ही किस्म की hiv medicine है। tenofovir 300 mg, lamivudine 300 mg और dolutegravir 50 mg। तो क्या आप Emcure, Mylan, Natco, Cipla, Laurus Labs या Aurobindo जैसी कंपनियों की hiv medicine को अदल बदल कर सकते हैं? जवाब है हाँ, जब उनमें एक ही किस्म की तीन दवाओं का मिश्रण है तो इन दवाओं को अदल बदल किया जा सकता है। मुझे समझ में आता है कि दवा की कीमत एक चिंता का विषय हो सकता है। अगर आप कीमत के कारण ब्रांड बदलने पर विचार कर रहे हैं तो आइए इस पर चर्चा करें। आपके इलाज को और किफ़ायती बनाने के लिए कुछ विकल्प हो सकते हैं। हम इस दवा को न्यूनतम संभव कीमत पर उपलब्ध करा रहे हैं। इस दवा की कीमत जानने के लिए व्हाट्सएप पर इस नंबर पर मैसेज करें। इनमें से सबसे अच्छी दवा कौन सी है? एमक्योर कंपनी की Viropil Tablet, NATCO कंपनी की Xapavir LT tablet, Mylan company की Acriptega tablet, CIPLA company की Cipance tablet, Laurus Labs company की त्रिलावीर डी और Aurobindo कंपनी की Diltra Tablet. सभी बेहतरीन हैं, सभी बराबर हैं, सभी एक जैसी काम करती है। एक ही दवाएं अलग अलग कंपनियों द्वारा अलग अलग नाम से बेची जा सकती है। डॉक्टर अक्सर दवाई के नाम के आधार पर दवा लिखते हैं। जब आप किसी दूसरे ब्रांड की दवाएं लेने के बारे में सोचें तो याद रखें कि दवाई वही रहती है, बस ब्रांड का नाम अलग होता है। यह आपके लिए एक फायदेमंद विकल्प हो सकता है। याद रखें, आपकी सेहत मेरी प्राथमिकता है। मैं ये सुनिश्चित करना चाहता हूं कि आप अपनी व्यक्तिगत ज़रूरतों के लिए सबसे प्रभावी, सस्ती और उपयुक्त दवा ले रहे हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल या चिंता हो तो बेझिझक मुझसे संपर्क करें। आप व्हाट्सएप पर इस नंबर पर ऑनलाइन बात कर सकते हैं। हम पूरे भारत में HIV उपचार, परामर्श, दवाएं और रियायती दरों पर CD4 और HIV viral load test प्रदान करते हैं। चलिए इन चिंताओं को दूर करते हैं और स्पष्ट जवाब देते हैं। डॉक्टर hiv medicine का ब्रांड क्यों बदलते हैं?
कीमत, कुछ ब्रांड की HIV medicine दूसरे ब्रांड की तरह ही होती है, लेकिन काफ़ी सस्ती होती है। आपके डॉक्टर आपके पैसे बचाने के लिए HIV medicine की ब्रांड बदलने की सलाह दे सकते हैं। उपलब्धता, कभी-कभी कुछ HIV medicine किसी कारण से अस्थायी रूप से अनुपलब्ध हो सकता है। डॉक्टर आपकी दवाई को एक उपलब्ध विकल्प से बदल सकते हैं। निश्चिंत रहें, नए ब्रांड में वही दवा होती है और इसका उद्देश्य पहले जैसे ही इलाज करना होता है। क्या एक HIV medicine ब्रांड दूसरे HIV medicine ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है? हाँ, कीमत ब्रांड के आधार पर भिन्न हो सकती है। दवा को सबसे कम कीमत पर प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप संदेश भेजें। क्या HIV ट्रीटमेंट में मेडिसिन का ब्रांड बदलना सुरक्षित है? हाँ, सभी ब्रांड को सुनिश्चित करना होता है कि उनमें समान दवा और दवाई की प्रमाण हो। उन्हें सुरक्षा और असरकारकता के समान मापदंड को भी पूरा करना होता है। अगर ART मेडिसिन का ब्रांड बदल दिया जाए तो क्या करना चाहिए? आप नए ब्रांड की ART मेडिसिन ले सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल, शंका या समस्या हो तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं। अगर मुझे पहले वाली HIV की दवाई पसंद है तो क्या करूं? याद रखें, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपनी दवा को डॉक्टर के बताए अनुसार लें, चाहे ब्रांड कोई भी हो। किसी भी गलतफहमी को दूर करने के लिए डॉक्टर से खुलकर बात करें। अगर आपको ART मेडिसिन बदलने के बारे में कोई चिंता या सवाल है तो बेझिझक डॉक्टर से बात करें। क्या HIV के इलाज में इस्तेमाल होने वाली सभी ब्रांड की ART दवाएं एक जैसा असर करती हैं? हाँ, सभी ब्रांडों को एक जैसा असर करना चाहिए क्योंकि उनमें एक ही दवा होती है और उन्हें एक ही स्थिति के लिए निर्धारित किया जाता है। हालांकि दवा में मौजूद अन्य पदार्थ या दवा के दिखने में अंतर हो सकता है। क्या HIV की ब्रांड बदलने से साइड इफेक्ट्स या असर में कोई फर्क पड़ सकता है? आमतौर पर इससे दवा के असर या साइड इफेक्ट्स में कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। क्या मुझे ART की HIV ट्रीटमेंट दवा लेने के तरीके में कोई बदलाव करने की ज़रूरत है? सामान्य तौर पर आपकी दवाई का ब्रांड चाहे जो भी हो, दवा लेने के लिए समान निर्देशों का पालन करना चाहिए। अगर मुझे नई दवा के बारे में और सवाल हो तो क्या करूं? बेझिझक डॉक्टर से संपर्क करें अगर आपके मन में नई दवा के बारे में कोई सवाल या चिंता है। वे ये सुनिश्चित करने में आपकी मदद करने के लिए हैं कि आपका इलाज प्रभावी और सुरक्षित हो। क्या एक ब्रांड की दवा दूसरे ब्रांड से सस्ती या महंगी हो सकती है?
हाँ, कीमत ब्रांड के आधार पर अलग अलग हो सकती है। दवा को सबसे कम कीमत पर प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप संदेश भेजें। याद रखें, ज्ञान ही शक्ति है। आप इलाज के बारे में जितना अधिक समझेंगे, अपनी सेहत को मैनेज करने में उतना ही आत्मविश्वास महसूस करेंगे। देखने के लिए धन्यवाद। एच आई वी एड्स पर और भी जानकारी भरे वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अपना ख्याल रखें। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूं। ये चैनल एचआईवी के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है। लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। हमारा मिशन है एचआईवी पॉजिटिव को स्वस्थ और संपूर्ण जीवन देना, और हमारा विजन है श्रेष्ठ इलाज के साथ एचआईवी के बारे में पर्याप्त समझ देना। याद रखें, आज के समय में, में दुनिया में किसी भी देश में कोई भी डॉक्टर या कोई भी इंसान आपको एचआईवी फ्री नहीं कर सकता, आपका एचआईवी नहीं मिटा सकता। ऑनलाइन, इन क्लिनिक, न्यूज़पेपर या तो किसी भी माध्यम से एचआईवी की कोई ऐसी जाहिरात या तो एडवर्टाइजमेंट करता है कि हम आपका एचआईवी मिटा देंगे, तो याद रखिए वह एक झूठ है, फ्रॉड है या धोखा है। आज के समय में वह चाहे कोई भी माध्यम हो, Ayurvedic, homeopathy, herbal medicine, gene therapy, allopathy या कोई भी साइंस किसी भी तरह से एचआईवी नहीं मिटा सकता। इसलिए एचआईवी मिटाने के चक्कर में आप अपना स्वास्थ्य, समय और संपत्ति तीनों का नुकसान कर सकते हैं। इसीलिए एचआईवी को मिटाने की लालच में ना आए और किसी भी किस्म के फ्रॉड और स्कैम के शिकार न बने। HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya से HIV treatment, HIV counselling, laboratory test, post exposure prophylaxis, pre exposure prophylaxis या एचआईवी के इलाज के लिए ऑनलाइन बात करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। एचआईवी के ट्रीटमेंट के बारे में और अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और एचआईवी की दवाई के बारे में और अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें।